गुरुवार के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की विशेष पूजा आराधना होती है, क्योंकि भगवान विष्णु को समर्पित है ये वार। मान्यता है, अगर गुरुवार के दिन भगवान श्री हरि की सच्चे मन से आराधना की जाए तो व्यक्ति पर भगवान की कृपा बनी रहती है। और अगर हिंदू धर्म की माने तो परमेश्वर के तीन मुख्य रूपों में से एक विष्णु जी हैं और इन्हें ही विश्व का पालनहार कहा गया है। कहा जाता है अगर भगवान विष्णु का जप किया जाए तो व्यक्ति के सभी कष्ट समाप्त हो जाते हैं। साथ ही यह भी कहा जाता है कि भगवान विष्णु कभी भी अपने भक्तों को निराश नहीं करते। आज हम एक ऐसा मंत्र बताएंगे जो जीवन की तमाम निराशाओं से आपको बाहर निकालेगा, जीवन की कष्टों से बाहर निकाला जाए। वैसे तो एक बात हमेशा ही याद रखिएगा, गुरुवार के दिन बाल नहीं कटवाना चाहिए, साथ ही साबुन और तेल का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो धन की हानि होती है, विद्या की हानि होती है। इस दिन आप वैसे तो संभव हो तो घर को गुरुवार के दिन, पहले ज़माने में घर में पोछा वगैरह भी लगाने का सिस्टम नहीं था, लेकिन गोबर से लीपने का था, पर लोग नहीं लीपते थे, इसीलिए पोछा वगैरह भी नहीं लगाया जाता है। तो चलिए आज हम जानते हैं देवगुरु बृहस्पति का वो मंत्र जो आपके जीवन की हर कठिनाइयों से आपको बाहर निकालेगा। वैसे तो बहुत सारे भगवान के मंत्र हैं, लेकिन बहुत सिंपल, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। सवाल ये है कि इस मंत्र का जप कब किया जाए, कितने बार किया जाए। देखिए गुरुवार का दिन है, इस मंत्र का जप आप जितना ज़्यादा कर सकते हैं करिए। सुबह, दोपहर, शाम आप कुछ काम भी कर रहे हैं तो भी गुनगुनाइए, फिर देखिए कैसे आत्मा परमात्मा से जुड़ जाता है। बस छोटा सा प्रयोग है, पर आपको भी आनंद आएगा, क्योंकि जब आनंद में होते हैं तो परमानंद की ही प्राप्ति होती है। हर हर महादेव। धन्यवाद।